स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को दीदी हमारे Prerana tv Channel के तरफ से भी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को DNRLM से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही DNRLM में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंचसूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंचसूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी, ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं। जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है, स्वयं सहायता समूह के द्वारा रोजगार, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में आजीविका चलाने वालों के नुकसान। जी हाँ, ये जानते हैं पूरे वीडियो में। वीडियो को छोड़कर बिल्कुल ना जाएं दीदी, अंत तक देखती रहें। स्वयं सहायता समूह के द्वारा रोजगार मिलने के अवसर में भी रिश्वत का खेल। जी हाँ दीदी, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में आजीविका चलने वालों के नुकसान। स्वयं सहायता समूह के द्वारा रोजगार। स्वयं सहायता समूह क्या है, पहले आइए ये जानते हैं। स्वयं सहायता समूह कैसे काम करता है, स्वयं सहायता समूह के लाभ हैं क्या, स्वयं सहायता समूह से नुकसान कैसे है, इन सभी सवालों के उत्तर के साथ सबसे पहले तो उस बात को समझते हैं। मेरे वीडियो का जो उद्देश्य है, मेरे वीडियो का उद्देश्य है कि रिश्वत और घोटाले और रिश्वतखोरी किस तरह से किए जा रहे हैं उसके बारे में बताना, साथ ही अन्य जानकारी शामिल की जाती है। स्वयं सहायता समूह के लाभ क्या हैं? स्वयं सहायता समूह ने ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को रोजगार के बहुत से अवसर प्रदान किए हैं। इस बात को झुटलाया नहीं जा सकता है दीदी। स्वयं सहायता समूह से जुड़ी महिलाओं को समूह में जमा राशि की जमानत मान लो या ऐसे समझते हैं कि कोई महिला समूह की सदस्य है जिसके माध्यम से राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन प्रोग्राम के तहत आर्थिक मदद बहुत ही कम दो परसेंट मासिक ब्याज पर मिलती है।
लेकिन आपको बता दें दीदी कि फरवरी 2021 से यह ब्याज की दर घटाकर एक परसेंट, जी हाँ एक परसेंट कर दी गई है। प्रधानमंत्री आजीविका मिशन प्रोग्राम से लोन लेने के लिए आपको समूह का सदस्य होना ज़रूरी है। तो आप लोग फटाफट समूह में जुड़ जाएँ। जो पैसा समूह की महिलाओं को दिया जाता है, उससे अपने छोटे मोटे व्यापार को आगे बढ़ा सके। स्वयं सहायता समूह में जुड़ी हुई महिलाओं को प्रधानमंत्री आजीविका मिशन से छोटी मोटी नौकरी मिलने में से भी सबसे पहला अधिकार दिया गया है। अगर किसी ग्राम पंचायत में एक ऐसी महिला कर्मचारी की ज़रूरत है जो काम एक महिला आसानी से कर सकती है, शैक्षिक योग्यता के हिसाब से नौकरी भी मिलती है। स्वयं सहायता समूह में जुड़ी महिलाओं को बहुत से चांस घर से ही रोजगार करने के मिल रहे हैं। समूह की महिलाएं जो पैसा प्रधानमंत्री ग्रामीण आजीविका मिशन से पैसे अपना व्यापार बढ़ाने के लिए लेती हैं, उस पर एक प्रतिशत का ब्याज लगता है। ब्याज की जमा राशि को सरकार नहीं लेती है। आपको बता दें दीदी, सरकार सिर्फ अपना पैसा ही लेती है। ब्याज का पैसा समूह के मेंटेनेंस पर खर्च किया जाता है। जीरो पॉइंट पचास परसेंट पैसा जब कभी आजीविका मिशन के संबंध में कोई अधिकारी स्वयं सहायता समूह की महिलाओं के बीच जागरूकता के लिए मीटिंग करता है, उनके लिए चाय पानी का खर्चा किया जाता है। बाकी जीरो पॉइंट पचास परसेंट में स्वयं सहायता समूह में जो महिलाएं लेखा जोखा रखती हैं, भाग दौड़ करती हैं, उनको दिया जाता है। स्वयं सहायता समूह में जुड़ी हुई महिलाओं को सरकारी अस्पताल, ब्लॉक ऑफिस, जिला मुख्यालय, तहसील कार्यालय आदि जो भी सरकारी कार्यालय होते हैं, वहाँ पर कैंटीन खोलने का भी अधिकार राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत दिया गया है। स्वयं सहायता समूह की जो महिलाएं समूह का लेखा जोखा रखने का काम करती हैं, उसका मेहनताना पाँच सौ रुपये प्रति माह दिया जाता है। यह मेहनताना सरकार के द्वारा नहीं दिया जाता है दीदी, जो आपके द्वारा ऋण ब्याज वापसी होता है, जी हाँ, ब्याज का रुपया जमा होता है, उसी से दिया जाता है। अब आइए जानते हैं कि स्वयं सहायता समूह किस तरह से काम करता है। स्वयं सहायता समूह के लिए एक समूह में, एक कस्बे में कम से कम दस महिला, अधिकतम संख्या पंद्रह होती हैं, बीस भी हो जाया करती हैं दीदी। इस तरह के पांच समूह मिलाकर एक ग्राम संगठन बनते हैं। समूह की प्रत्येक महिला स्वयं सहायता समूह के संगठन में दस रुपये प्रति सप्ताह जमा करती है। महीने में चालीस रुपये जमा होते हैं समूह में।
जो कोई भी महिला कर सकती है। समूह में जमा की गई धनराशि निर्धारित समय पाँच वर्ष में इकट्ठा होकर ब्याज के सहित वापस मिलती है। बहुत सी दीदियों का क्वेश्चन रहता है कि यह पैसा कहाँ जाएगा, हमें नहीं मिलेगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप पांच सूत्र का पालन करती रहेंगी, जी हाँ, पांच सूत्र का पालन करती रहेंगी तो आपका पैसा इधर उधर नहीं जाएगा। पाँच वर्ष में इकट्ठा हुआ ब्याज के सहित वापस मिलती है। समूह की कोई भी महिला अगर पाँच से अधिक स्वयं सहायता समूह को बनाती है तो उसको सबसे सीनियर होने का अधिकार व पदोन्नति भी होती है, जिसे हम समूह सखी कहते हैं। जब पदोन्नति हुई है तो कहीं ना कहीं आय का साधन भी जुड़ जाता है। एक समूह की सभी महिलाओं को अपनी आवाज़ उठाने का समान अधिकार होता है। समूह में हो रहे किसी भी गलत काम का विरोध कोई भी कर सकता है। समूह की तीन महिलाएं जिन्हें खुद की इच्छा अनुसार एक पद भी दिया जाता है, अगर वह अपना समय किसी पद के लिए देना चाहती हैं तो कर सकती हैं। सचिव, कोषाध्यक्ष और अध्यक्ष। इन्हीं तीन महिलाओं के नाम पर बैंक में बचत खाता खोला जाता है। दीदी, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन की राशि उसी खाते में आती है। बैंक से रुपए निकालते समय तीनों महिलाएं साथ होनी चाहिए। पैसे निकालने का जो भी कारण होता है, समूह के जिस सदस्य को देना होता है उसका स्पष्ट कारण रजिस्टर मेंटेनेंस करना होता है। समूह की सभी मेंबर के हस्ताक्षर होते हैं कार्यवाही रजिस्टर पर। इन सभी के बाद भी राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के अधिकारी साइन करते हैं रजिस्टर पर, तब बैंक से पैसा निकलता है। समूह जितना अच्छा मेंटेन होता है और पुराना हो जाता है, उसकी वैल्यू उतनी अधिक बढ़ जाती है। आज बात करते हैं स्वयं सहायता समूह में जुड़ी महिलाओं के प्रधानमंत्री आजीविका मिशन के तहत नौकरी में रिश्वत का खेल। जी हाँ दीदी, स्वयं सहायता समूह को राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन से जोड़ा गया है। जोड़ने के साथ ही रोजगार के अवसर में रिश्वत का खेल शुरू हो गया। शुरुआत के दिनों में कोई भी छोटी मोटी नौकरी निकलती थी तो स्वयं सहायता समूह की महिला को योग्यता अनुसार दे दी जाती थी। समय के साथ जब महिलाओं को लाभ मिलना शुरू हुआ तो दीदी अन्य महिलाएं भी समूह के नए गठन में शामिल होने लगी।
कुछ समय बाद जब कोई भी वैकेंसी स्वयं सहायता समूह की महिला के लिए आरक्षित होने लगी तो समूह की महिलाओं ने अपने अपने की आदत आ गई। जी हाँ, जैसा कि आप सभी जानती हैं कि मुझे मिले मुझे मिले, ये आदत आ चुकी। नौकरी किसी एक को मिलनी है, लेकिन समूह की प्रत्येक महिला चाहने लगी यह नौकरी मुझे मिल जाए। महिलाओं में अपनी अपनी होने वाली सोच ने भर्ती प्रक्रिया पूरी करने वाले वह अधिकारी जो राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन से जुड़े थे, उनको फायदा देना शुरू कर दिया। एक समूह से किसी एक महिला को ही नौकरी मिलनी है, हालाँकि काम सभी को मिलता है। एक साथ सभी को नौकरी न देकर एक एक करके दिया जाता है। महिलाओं को इस बात की तसल्ली नहीं होती है कि उसको नौकरी दे दी, मुझे कुछ नहीं मिला। इस सोच से समूह की महिलाओं में आपसी मतभेद के साथ मनमुटाव भी हो जाते हैं। भर्ती प्रक्रिया पूरी करने वाले अधिकारी जब यह देखने लगे एक वैकेंसी के लिए 20 लोग लाइन में लगे हैं, लेकिन काम किसी एक को ही देना है, तो पैसे का खेल शुरू हो गया। समूह की महिलाएँ पैसे भी देने लगी कि मुझे भर्ती करवा दो। जिस महिला का समय पर पैसा पहुँच गया उसको नौकरी मिल गई। योग्यता हो या ना हो, पैसे ना उनके योग्य बना दिया। जी हाँ, पैसे ने उनको योग्य बना दिया। जो नौकरी किसी बारहवीं पास महिला को मिलने के लिए होती थी, रिश्वतखोरी की वजह से आठवीं पास भी भर्ती होने लगी। जहाँ दीदी बारहवीं पास महिला को नौकरी मिलनी थी, वहाँ पर आठवीं पास महिला को नौकरी मिली। यह मामला तब सामने आया जब समूह की महिलाओं को विद्युत सखी का काम मिलना था। विद्युत सखी बनने के लिए स्वयं सहायता समूह की सदस्य होने के साथ ही बारहवीं तक पास होना भी जरूरी था। विद्युत सखी भर्ती प्रक्रिया पूरी करने वाले अधिकारियों ने आठवीं पास महिला को भी विद्युत सखी बना दिया। आठवीं पास महिला को विद्युत सखी बनाने के लिए पाँच से दस हजार रुपये रिश्वत भी जमा की गई। हम इस बात को बुरा नहीं मानते हैं कि आठवीं पास को भी नौकरी दी गई जो बारहवीं पास को मिलनी थी। हर कोई जानबूझकर स्कूल नहीं जाता। कुछ लोगों अधिक स्थिति कमजोर रही, कहीं ना कहीं किसी साधन के अभाव में बहुत से लोग नहीं पढ़ पाए, उनको नौकरी मिल गई, अच्छी बात है, उनका भी भला हो लगा।
पर यह बात तो ख़राब है ना, जो आठवीं पास की मार्कशीट थी वह फर्जी बनाई गई है। एक आठवीं पास महिला जो विद्युत सखी बनी है, वह अपने मोबाइल एप्लीकेशन से लोगों के बिल जमा करने जाएगी या बिल निकालने जाएगी? एप्लीकेशन काम न करने की दशा में वह क्या करेगी? किसी का बिल जमा करने में गलती कर दी, उसका सुधार कैसे होगा? क्या उस समय भी वही लोग काम आएंगे जिन्होंने आठवीं पास की फर्जी मार्कशीट बनाई है, या वह लोग काम आएंगे जिन्होंने दस हज़ार रुपये रिश्वत लेकर भर्ती किया है? स्वयं सहायता समूह में मिलने वाली नौकरी पूर्ण तरीके से सरकारी नहीं होती है। यह मैं हर वीडियो में बताती रहती हूँ कि इसमें बस मानदेय पे ही रखा जाता है। फिर भी बहुत से अधिकारी होते हैं और आपको नौकरी से कोई निकाल भी नहीं सकता है। हो सकता है आने वाले समय में पूर्ण सरकारी कर दी जाए, लेकिन अभी ऐसा नहीं है। आज के वीडियो में बस दीदी इतना ही। अगर त्रुटि पूर्वक कुछ हिस्सा गलत हो गया हो, कुछ हमने गलत बोल दिया हो या हमसे भूल हो गई हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दीजिएगा, हम अपने वीडियो में कुछ सुधार करना चाहेंगे। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जुड़े रहिए हमारे प्रेरणा टीवी के साथ। धन्यवाद। जय आजीविका।